चार बोतल बोड का काम मेरा रोसका ने भायत का भविश्य तबाह का रखा है हम ना एक ऐसे समाज में जीते हैं जहां लड़कों से बात करता देख जो भाई हड़काते हैं लड़कों से बात करता देख जो भाई हड़काते हैं वही भाई अपनी गर्फरेंड के किस्ते घर में हसास कर सुनाते हैं और मैं बता दूँ महिला सुरक्षा के मामले में हम आज भी चौते नंबर पर आते हैं हम ना एक ऐसे समाज में जीते हैं जहां पत्थर की मूरत को लगते हैं चपण बोग और भूखे नंगे तरपते सोजाते हैं लोग भूखे नंगे तरपते सो जाते हैं लोग मजदूर को मजदूर समझे मजबूर नहीं गरीब को काम दीजिए दान नहीं और अगर दान देने के चुक हैं तो जीते जी रखत दान दीजिए और मरने के बाद अंग दान दे कर किसी मरते हुए को जीवन दान दीजिए यही सची देश वक्ती और यही सचा राश्ट्र प्रेम है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और ये भारत मेरा है परन्तु एक वेचारिक बीमारी हमाई समाज में मुझे नजर आती है कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र हैं जहां हिंदू पैदा होते हैं, मुस्लिम सिक और इसाई भी पैदा होते हैं, लेकिन बदकिस्मती है अब इनसान पैदा नहीं होते हैं, और मेरे विचारों में ना हिंदू की जरुवत है, ना मुसल्मान की जरुवत है, राष्ट निर्मान के लिए केवल अच्छे इनसान की जरुवत है जरा सोच कर देखिए यह पेड़ पौदे और शकाएं भी परिशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं एक शेक्षिंग बीमारी भी हमाई समाज में मुझे नजर आती है और बड़े यह चर्रे की बात है जिस तेश ने पुरी दुनिय को तक शीला और नलंदा देकर के विश्युध्यारी शिक्षा की बुनियाद रखी आज विश्युध्यालों में हमारा एक भी विश्युध्याले खड़ा नहीं हो पाता जहां एक और हमारे पास IIT, IIM और NIT जैसे शिक्षन संस्थान है तो वहीं दूसरी और इस देश के ग वो जो धनवान है इसी तरह की कई गजब की बिमारिया है और इन बिमारियों की जड़ है ना वो हमारा अंदुश्वास और मेरे विचारों में जब तक इस देश का यूव अपनी सफलता के लिए मंदिरों में जा जाकर नारियल फोड़ फोड़ कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा हमारे समाज का श्चिक्षित वर्गी बिल्ली के रास्ता काटने पर खड़े हो जाना अपने धर्म अपनी जाती को उचा मानकर दूसरों के धर्म की अवेलना कटता रहेगा तब तक ना तो इस देश से अंदुश्वास का तम होगा और नहीं हमारा राश् राश्ट निमान तब संभव होगा जब हम जाती का दरक्षन नहीं बल्कि समाजी स्च्टिकर्ण भबात करेंगे राश्ट निमान तब संभव होगा जब स्वश्ट भ्यान में केवल सरकार नहीं बल्कि सड़क पर चलने वाला हर एक नागरिक हाथ बंटाएगा स्वच्छ भारत स्वास्त भाद को दिल से अपनाएगा असल माईने में हमारा राष्ट निमान तब संभव होगा जब एक गरीब बच्चा मध्यान भोजिन के नहीं बलकि यानर्चन के लिए सरकाई स्कूल की चौकड़ पर कदम रखेगा और हमारा राष्ट निमान तब तक संभव नह तब तक हमारा राश्ट्र निर्मान संभव नहीं होगा, बड़ी बड़ी बात है नहीं, छोटी-छोटी कोशिश है करनी होगी, क्योंकि ठोकर हमें पहार से नहीं, पत्थरों से लगा करती है, I being an Indian, I being a student, I being a symbol daughter of this motherland, feel proud to be an Indian, और मैं सैल्यूट करना चाहूंगी, सरग पर दिन राथ हमारी रक्षा के लिए खड़े हर उस जवान को, इस तेश की पुलिस, प्रशासन और किसान को, और इस तेश के हर उस व्यक्ति को, जो अपना काम पूरी मांदारी, पूरी महनत और पूरी लगन से करते हैं, जिनके बि पाये देश की जिम्मेदारी नहीं है, हमें आगे ले जाने की, हमारी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे ले जाने की, अपने रश्ट को आगे ले जाने की, अपने वतन को आगे ले जाने की, इस आली हैं कि हमने स्वतंतर भारत में जन लिया, यू तो आजादी की लौ 1857 में ही जल चुकी थी जो वर्षाल बनकर 1947 में हमारे देश को आजाद कराई प्राचीन, मध्यकालीन और वर्तमान भारत के उधारनों से स्पष्ट करना चाहूंगी कि जब हम फिरंगियों के फेरे में फस गए थे तो रंगदे बसंती चोला की एक वास पर तोलों के टोले उमडाते थे और उनके वंदे मात्रम के नारों से खून में आने वाला पांच-पांच दिगरी का तुफान अंग्रेजी शासकों की जड़ों में तुफान ला देता था लोग मर जाते थे, मिट जाते थे फास ही चड़ जाते थे तो वो भी अपनी देशभक्ती साबित कर रहे होते थे क्यूंकि ये उस तोर की देशभक्ती की कसोटी थी उसके बाद 62, 65 और 71 के युद्धों में अपना सुहाग गवा देने वाली औरत जब घर के हलात ये हो जाया करते थे कि प्यार भी भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया नन्ने नौनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई बाप की कमाई गई, भाई की पढ़ाई गई ऐसा एक विस्फोट हुआ, पता ही चला रही पूरे जिस्म की ही कई बोटियां चली गई, और आपके लिए तो एक आदमी मरा है साहब किन्तु मेरे घर की तो रोवचूद भी, एक मा, अपने बेटे को सरत पर दुश्मनों की धज्जियां उडाने के लिए भेज देती थी और उसे पत्र लिखा कर ये भेजा करती थी, कि अम्मा ने खत लिखा है बड़े ही चाव से पुत्र मेरे ना घबरा जाना, एक इंच भी पीछे ना हटना, चाहे इंच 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 गट जाना, चाहे इंच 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 गट जाना इस तरह पुरा परिवार अपनी देश भक्ती साबित कर रहा होता था तब देश बलिदान मांगता था तब देश लड़ जाने को कहता था तब देश मर जाने को मिट जाने को फासी चर जाने को कहता था किन तु आज आज देश लड़ जाने को नहीं कहता आज देश मर जाने को, मिट जाने को, फासी चड़ जाने को नहीं कहता बलकि मेरे विचारों में यदि कोई व्यक्ति, अपना काम, पुरी इमानदारी, पुरी मेहनत और पुरी लगन से करेना तो वही सबसे बड़ा देश भक्त है मैं नहीं मानती कि फेस्बुक और वाटसैप की डीपी को तीन रंग में रंगना ही देश भक्ती है और यदि आप कहेंगे कि साल में दो बार हाथ में तीरंगा ले लेना देश भक्ती है जो उसे ऐसा करने पर मजबूर करती है क्योंकि ना मस्जित को जानते हैं ना शिवालों को जानते हैं जो पेट के भुके होते हैं वो सिर्फ भोजन के नीवालों को जानते हैं अपने परिवार, अपने समाज, अपने देश के लिए समर्पन का भाव है देश भक्ती और हर देश त्रोही के जीवन में आने वाला तुफान है हमारी सची देश भक्ती ताकि हर देश त्रोही ये समझ सके कि अगर तू परिंदा है तो ये आस्मान तेरा है अगर तू दरिंदा है तो यह शम्शान तेरा है भाई चारे से रहना है तो रह इस जमीन पर वरना यह कबर भी तेरी है और यही कबरिस्तान तेरा है और यही कब्रिस्तान तेरा है लेकिन एक देश ट्रोही से जादा देश भक्ती तब आहत होती है जब एक बेटा अपने बुड़े माबाप को विधाश्रम की चौकट पर छोड़ाता है कराउटी है वो देश भक्ती जब मुसीबत में फसे लोगों की जान बचाने से ज़ादा हम सेलफी लेकर अपने लाइक बढ़ाने में लगे रहते हैं आज के इस दौर में वो युवा जिनके ओपर जिम्मेदारी थी अपने देश, अपने समाज, अपने राष्ट की आशाओं को बांदे रखने क्या हिंदोस्तान महान था, महान है, महान रहेगा मेरा हिंदोस्तान महान था, महान है, महान रहेगा होगा होसला सब के दिलों में बुलंद तो एक दिन पाकिस्तान भी जैहिंद कहेगा पाकिस्तान ही क्यों सारा जहान जैहिंद कहेगा क्योंकि सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हम बुल बुले हैं इसकी ये गुलिस्तान हमारा एकुलिस्तान हमारा जेहिंद बंदे मात्रम और ये बर्गर, कोक, फ्राइज डाइट येश ब इन शेहर वाल उक ले नख रहे हैं हमरे लिए खाना लिट्टी चोखा और अचार होता है और ये शहर वाले प्यार करके तूट जाते हैं और जब हमारा दिल तूटता है न तो सीधे सर पे UPSC सवार होता है आना मेरे गाओं में दिखाएंगे तुमको कैसे सूरज को भी जमीन से प्यार होता है और इतनी खुबिया है मेरे गाओं की तब जाके बिहार बिहार होता है थैंक यू